Hello friends, welcome back to my YouTube channel Jyoti making. Friends, आज मैं आप सभी को बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सुंदर और बहुत ही इजी सा डिज़ाइन बताने वाली हूँ, जो आप सभी को काफ़ी ही पसंद आने वाले हैं और आप इस डिजाइनिंग को ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं ये खूबसूरत और प्यारा सा डिजाइन बनाना। ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं एक सिलाई पर कुछ फंदे डाल दी हूँ और मैं तीन चार सिलाई ऐसे ही बना ली हूँ। उस पर मैं ये डिजाइनिंग डालना स्टार्टिंग करती हूँ। दोस्तों, ये डिजाइनिंग जो है सीधी साइड से स्टार्टिंग करना है। ये मैं साइड वाले फंदे को स्लिप कर ली हूँ और एक फंदे को सीधा बना लेती हूँ। दोस्तों, ये डिजाइनिंग की फर्स्ट रो है। ये डिजाइनिंग अब स्टार्टिंग होगा। ये देखिए, एक फंदे को मैं सीधा बना ली हूँ। उसके बाद क्या करना है, एक दो तीन, ये तीसरे फंदे में ऐसे करके सिलाई को डालना है और ये दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए ऐसे करके इसे निकाल देना है। तो ये देखिए, एक फंदा यहाँ घट चुका है। अब यहाँ इस फंदे को सीधा बना लेना है, धागा आगे, फिर एक फंदे को सीधा बना लेना है। देखिए, एक फंदा ये बीच में बढ़ चुका है, ये नीचे में जो घटा है ऊपर से डाल के मैं घटाई हूँ और एक बीच में ये जाली में ये जाली बना है, तो फिर पुनः ये जितना फंदा था उतना हो चुका है। ये साइड वाले ये तीन फंदे जो मैं बनाई हूँ, इसी तीन फंदे को फर्स्ट रो सीधी साइड से पूरी रो बना के रिपीट करना है दोस्तों। ये देखिए, एक दो और तीन, ये तीसरे फंदे में ऐसे करके सिलाई को डालना है और ऊपर से होते हुए ये इस दोनों फंदे के ऊपर से ऐसे करके निकाल देना है। फिर एक फंदा सीधा, धागा आगे और एक फंदा सीधा। दोस्तों, ये फर्स्ट सिलाई है इसलिए थोड़ी दिक्कत हो रही है, नहीं तो ये बहुत ही आसान तरीके से ऊपर से निकल जाएगा। पहली सिलाई में थोड़ी सी मुश्किल होगी, उसके बाद ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगा, ढीला हो जाएगा सारे फंदे। ये फर्स्ट सिलाई है इसलिए थोड़ा सा टाइट है। ये देखिए, इस तरीके से ये बनता जा रहा है। एक और दो, ये दो फंदे को छोड़ के ये तीसरे फंदे को तीसरे फंदे को इस दोनों फंदे के ऊपर से ऐसे करके निकाल लेना है। एक फंदा सीधा, धागा आगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक दो तीसरे फंदे में ऐसे करके सिलाई डालना है और दोनों फंदे के ऊपर से ऐसे करके निकाल लेना है। एक फंदा सीधा, धागा आगे, फिर एक फंदा सीधा। तो ऐसे ही मैं पूरी रो बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। ये इस तरीके से बनता जा रहा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ फर्स्ट रो कंप्लीट हो चुकी है और सेकेंड रो में आ चुकी हूँ उल्टी साइड से। तो सेकेंड रो में उल्टी साइड से क्या करना है, टोटल फंदे को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है।
दोस्तों, ये चार सिलाइयों का डिजाइन है और ये सेकेंड सिलाई है उल्टी साइड से। ये चार सिलाइयों में एक डिजाइन बन के कंप्लीट हो जाता है और इसी चार सिलाइयों को आपको बार बार रिपीट करना होता है। दोस्तों, प्रतिदिन और रेगुलर नए नए और लेटेस्ट स्वेटर का डिजाइन देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि मैं लेटेस्ट और नए नए खूबसूरत सा स्वेटर का डिजाइन बनाऊं, डिजाइन आप सभी के साथ मैं शेयर करूं। तो दोस्तों, ऐसे ही पूरी रो बना के कंप्लीट करना है। ये सेकेंड रो है, तो ये देखिए मैं पूरी रो कंप्लीट कर चुकी हूँ। ये उल्टी साइड है, अब सीधी साइड से मैं दिखाती हूँ। हूँ थर्ड सिलाई, ये चार सिलाइयों का डिजाइन है। ये साइड वाले फंदे को मैं सीधा बना ली हूँ, आप चाहो तो इसे स्लिप भी कर सकते हो। उसके बाद मैं पहली सिलाई में एक फंदे को यहाँ सीधा बनाई थी। इसमें क्या करना है, थोड़ा सा चेंज करना है, इसमें दो फंदे को ऐसे करके सीधा बनाना है। तो ये सिलाई में मैं दो फंदे को सीधा बनाई हूँ। अब देखिए क्या करना है, एक और दो, ये दो फंदे को छोड़ के ये तीसरे फंदे को क्या करना है, दो फंदे के ऊपर से ऐसे करके निकाल देना है और एक फंदे को सीधा बनाना है, धागा आगे, फिर इसी फंदे को सीधा ऐसे करके बना लेना है। तो ये देखिए बन चुका है। फिर वैसे ही करना है, एक और दो, ये दो फंदे को छोड़ के ये तीसरे फंदे को वो दोनों फंदे के ऊपर से ऐसे करके निकाल लेना है और एक फंदे को सीधा, धागा आगे, फिर इस फंदे को भी सीधा। तो बस तो बस ऐसे ही पूरी रो बना के थर्ड सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट करना है। तो दोस्तों ये थर्ड सिलाई है, तो मैं पूरी रो ऐसे ही बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। बहुत ही इजी सा डिजाइन है और बहुत ही खूबसूरत लगता है दिखने में, झटपट से बन के तैयार भी हो जाता है और बहुत ही इजी भी है। ये देखिए थर्ड सिलाई में पूरी रो कंप्लीट कर लेती हूँ। और ये देखिए दोस्तों यहाँ तीन सिलाइयाँ मैं बना के कंप्लीट की हूँ और चौथी सिलाई में उल्टी साइड से क्या करना है, पूरे फंदे को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो ये चार सिलाइयों का डिजाइन है, ये उल्टी साइड है, तो मैं पूरे फंदे को उल्टा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद मैं सीधी साइड से इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। और ये देखिए दोस्तों यहाँ एक डिजाइन बन के कंप्लीट हो चुका है और यहाँ मैं चार सिलाइयाँ आप सभी को बना करके दिखाई हूँ। दोस्तों इसी चार सिलाइयों को आपको बार बार रिपीट करना है। जब ये कुछ बड़ा बनेगा तो और भी खूबसूरत सा ये डिजाइन बन के तैयार होगा, बहुत ही सुंदर लगता है दिखने में। यहाँ अभी मैं एक ही डिजाइन बना करके आप सभी को दिखाई हूँ।
दोस्तों यदि आप सभी को आप सभी को ये इजी और खूबसूरत सा डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि कोई नए हैं चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि मैं लेटेस्ट और नए नए स्वेटर डिज़ाइन डालूँ वो वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके और सबसे पहले आप देख सके और बना सके। तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट डिज़ाइन और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।